नमश्कार दोस्तो मैं हीना राओ हैरी एडिकेशन चैनल में आप साबी का स्वागत करते हूं दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब करें और जिन लोगों ने हमारे चैनल को सस्क्राइब कर रखा है वो हमारी वीडियो को लाइक करें कोमेंट करके हमें बताएं आपको हमारी वीडियो कैसी लगी ताकि हम हमारा बहतरी इन वीडियो अप्लोड कर सके आपके लिए जो कि आपके एक्जांस में कासी बेनिफीशल होगी दोस्तो हम आज वो questions करेंगे जो एक्जांस में बार-बार repeat होते हैं जो बार-बार पूछे जाते हैं जो बहुत ही important है तो दोस्तो सबसे पहला question है केशर पोधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है वो है रंद्र और दूश्रा option आपसे ये भी पूछा आ सकता है option रंद्र यानि stigma stigma जिससे हमें केशर प्राप्त होता है अगला question है दोस्तो अफगानिस्तान की रागधानी क्या है दोस्तो जो रागधानी है इनके उपर काफी बार exam में question आते है group COD में हर बार question आ रहा है इसी पर नहीं बाकि other countries जो महतवपून countries है उन पर ये question आ रहा है उनकी रागधानी पर तो दोस्तो अफगानिस्तान की जो रागधानी है वो है काबूल काबूल जो है वो है अफगानिस्तान की रागधानी और ये बहुत ही महतवपून question है जो exam में पूछे जाते हैं अगला question है discovery of India पुस्तक किस ने लिखी तो दोस्तो जोहार लाल नहरू ने लिखी जो आहर लाल नहरू जो थे वो भारत के पर्थम परधानमंत्री भी रह चुके और उन्होंने जो पुस्तक लेखी उसका क्या नाम था discovery of India अगला question है रविंदर नाथ टैगोर को नोबल पुरुषकार कब मिला तो बात करते हैं कि शुरुवात जो नोबल पुरुषकार की है वो कब हुई तो 1901 में जो है नोबल पुरुषकार की शुरुवात हुई और उसके ठीक 12 साल यानि कि 1913 में रविंदर नाथ को उनकी कुस्तप गितांजली पर नोबल पुरुषकार मिला कम मिला 1913 में दोस्तो अगला question है गुरुत्वाक्षन की खौज किसने की ये question तो हम सभी जानते हैं कि गुरुत्वाक्षन यानि की gravity और जो gravity की जो खौज की थी वो की थी Newton ने Newton ने और Newton ने अपने तीन लाज़ भी दिये थे जो कि काफी बार उनके उपर exam में question भी आता है Newton के लाज़ पर दोस्तो वो भी आप देख लेना आपके आगे कि जो exam से उनके लिए बहुत ही साहिक होगा काफी बार इसके भी question आता है अगला question है नेत्र दान में आख का कौम स भाग दान किया जाता है दोस्तों वो है कॉलनियाघ जो की हम दान में देते हैं नेत्र का जो भाग है अगला question है खटे दूद में कौन सा अमल पाया जाता है वो है लेक्टिक एसेड लेक्टिक एसेड यानि जो लेक्टिक जो अमल है वो हमारे खटे दूद में पाया जाता है और अगर बात करें सूगर की तो वो होता है लेक्टोज जो कि दूद के अंदर जो फूगर पाया जाता है वो लेक्टोज और जो दूद को धई में कनवर्ट करता है वो दोस्तो हम अब नेक्स्ट क्यूशन देखते हैं भारत रतन से समानित पर्थम महिला वो थी इंद्रा गांधी इंद्रा गांधी दोस्तों इन्हें 1931 में समानित किया गया था यानि कि इन्हें जो भारत रतन पुर्षकार है वो 1931 में मिला था हमारा लगला क्यूशन है राकेश हर्मा किस वर्ष अंत्रिक्ष में गया था तो दोस्तों वो गया था 1984 यानि 1984 में और जो भारत मेट्रो जो है वो भारत में सबसे पहले जब आई थी वो आई थी 1984 में कॉलकाता मेट्रो दोस्तो नेक्स्ट क्वेशन है विधान सभा की न्यूंतन संख्या कितनी हो सकती है तो दोस्तो न्यूंतन संख्या जो होती है वो होती है 60 और अगर बात करें अधित्तम तो वह होती है 500, हमारा अगला question है, follow को कृत्रम विधी से पकाने के लिए कोन सी gas का पर्यों किया जाता है, वह है ethylene, जो ethylene जो gas है, वह follow को पकाने के लिए हमुज करते हैं, हमारा अगला question है, किस रंग का तरंग ढहर्ये सरवाधिक होता है? तरंग धहर्य यानि की wavelength तो दोस्तों जो लाल रंग जो होता है उसका तरंग धहर्य सबसे ज़्यादा होता है यानि उसकी wavelength जो होती है सबसे ज़्यादा होती है अगर बात करें हम कि wavelength सबसे कम किस कलर की होती है तो वो होती है violet की उसके अलावा हमारे की questions है ये भी बनता है frequency का कि frequency किसकी अधिक होती है या किसकी नियूंतम होती है तो दोस्तों जो frequency होती है वो wavelength की inversely proportional होती है यानि कि लाज रंग की जो frequency होती है वो सबसे कम होती है और सबसे जो ज़्यादा frequency होती है वो violet color की होती है दोस्तों ये सारे questions हैं जो exams में काफी बार पूछे जाते हैं रिपीट होते हैं बार बार हमारा अगला question है महिला दीवस कब मनाया जाता है तो दोस्तों महिला दीवस जो है वो हम 8 मार्ज को मनाते है दोस्तों मेरा आपसे ये सवाल है कि हम महिला दीवस क्यों मनाते हैं आप हमें कोमेंट करके जरूर बताए कि हम महिला दीवस क्यों मनाते हैं और क्यों मनाएं आप हमें जरूर बताइएगा हमारा next question है बांगला देश की मुद्रा कौन सी है वो होती है टका और अगर बात करें हम अपने भारत देश की की भारत की मुद्रा है वो क्या होती है वो होती है रुपे और इसके अलाव एक बहुत ही महत्रपूर्ण क्रेशन ये भी बनता है कि पाकिस्तान की मुद्रा क्या होती है तो दोस्तों जो पाकिस्तान की मुद्रा है वो भी रुपए ही होती है हमारा अगला क्यूशन है विंग्स ओफ फायर आत्म कथा किस ने लिखी वो लिखी थी एपीजे अब्दुलकलाम जिन्हें हम मिसाइल मैन के नाम से भी जानते हैं दोस्तों अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें और कोमेंट में हमें जरूर बताएं आपको हमारी वीडियो कैसी लगी दोस्तों हम अगले next questions देखते हैं भगत सिंग को फासी कब हुई वो हुई थी 23 मार्च 1931 को 23 मार्च 1931 और दोस्तों हाल ये में हमने भगत सिंग जैनती भी मनाई है 27 सेप्टेंबर जो अभी गया है उसको हमने भगत सिंग जैनती मनाया है दोस्तों अगला question है एक व्यक्ति अधित्तम कितनी बार अमरिका का राश्श्टपती बन सकता है तो इसका जवाब होगा दोस्तों 2 जो अमरिका में जो राश्टपती है वो सिफ 2 बर ही मना जा सकता है और हाल ही में जो अमरिका का राश्टपती है वो है Donald Turn अगर बात करें कि कितने वर्ष का कारीकाल होता है अमरीका के राश्पती का तो वो है चार वर्ष का कारीकाल होता है और यह क्यूशन भी एक्जाम में काफी बार पूछा जाता है हमारा अगला क्यूशन है दो बार एवरिश पर चड़ने वाली भारतिय महिला वो थी संतोष यादो जो की हर्याना से है हमारा अगला क्यूशन है गारो वैखासी हिल्ष किस राजय में हैं वो है दोस्तो मेगाले दोस्तो नाम से ही पता चला है मेगाले यानि मेगाले के जो शेप जो होता है वो मेग जैसा होता है और इसकी जो राजधानी है वो है शिलोंग और मेगाले ऐसा राजय है जहां पर वर्षा सर्वधिक होती है हमारा अग्ला Quesion है Antrix यात्री को अंत्रिक कैसा दिखाई देता है उसे काला दिखाई देता है कैसा दिखता है काला अगर दोस्तों हमारे ऐसे ही वीडियोज आपको चाहिए हो तो आप हमें कोमेंट करके जरूर बताएं